अव प्रकृति के रंग काकर मनला नहीं भावाए। अव ये प्रकृति के दम्मो रंग हा एक संग देखेला मिल जाए तब मन कतका प्रसंद हो जाथी। राइपूर के गांधी उद्यान मा चला थे तीन दिवसी फूल और साग सबजी के प्रदर्शनी। आवा देखा हमार खास रिपोर्ट। प्रकृति के रंग बिरंगा खूबसूरती मनला मोह ले थे। कोन नहीं चाहे के प्रकृति के ये उपहार के लुद्व उठाए। रंग बिरंगा फूल फर और साग भाजी लदेख के हर कोनों के चेहरा हाँ खिल जाते। रैपूर के गांधी नहरू उध्यान आज कल परकृति के ये खूबसूरती ले गुलजार है। जीहां पाच्छू दू दिन ले तीन दिवसी परदर्सनी किसिम किसिम के फर फूल और साग भाजी के चला थे। जेकर आज अंतिम दिन है। परकृति की और सुसाइटी के सहयोग ले उध्यान की विभागा ये परदर्सनीला लगाए है। जेनमा 1486 परकार के अलग-अलग किसिम के फर फूल और सबजी पूरा परदेश भर के किसान मन के द्वारा लाए गए है। परदर्सनीमा लगे ये रंग-विरंगा फूल मन देखते बना थे। आउँ उध्यान हर फूल के खुसबूले कहर महर करा थे। ये परदर्सनीमा 36 गड़ के जम्मो 27 जिला के किसान मन भाग ले है। जेकर आज अंतिम दिन है। ये परदर्सनी बिहन या 9 बजे ले रात के 8 बज़त तक चली। ये परदर्सनी के समापन समारो आज संजह 5 बजे हो ही जेकर मुख्य पहुना हमर 36 गड़ के मुख्य मंतरी भूपेस बगेल है। ये परदर्सनी उद्यान के विभाग की तरफ से रखी गई है। जिसमें 36 गड़ के 27 जीले हैं। वहां से जो फार्मर, जो किसान भाई हमारे खेती करते हैं साग, सबजी, फूल में। उनका प्रादाश हम यहां रख रहे हैं, जिससे लोगों में और जागरुकता बढ़ें, और किसम किसम की सबजी, साग, भाजी देखें और वो भी खेती करने के लिए उद्साहित हों। अब को बनाने के लिए ट्रेनिंग जेते हैं। परकारी संस्थामन के भी विशेश इस्टाल लगे हैं। संगे संग क्रिशी उत्पादन ले संबंधित उपकरन, खातू, किसिम किसिम के बीज और नर्शरी के पौधामन के विक्री बर इस्टाल घला लगाए गये हैं।